एलो फ्रेंड्स कैसाब सब लोग फ्रेंड्स आज की वीडियो में बात की जाएगी आपके बहुत इंपोर्टेंट टोपिक की जो आपके सीटेट के एग्जाम में हमेशा एक नमबर या फिर दो नमबर इससे जरूर पूछा जाता है और देखेंग़ बात करूँ मैं आज की वीडियो में मैं आपको συफने सिम्पल तरीके से बताऊँगा आप इसको लाइप में कभी नहीं बूल पाऊगे ठीक है। इस Chapter का नाम आपका बहुबुद्ध्धी का सिद्दान ठीक है वैसे बुद्धी के सिद्दान के बारे मैं मैंने एक और बनाये हुआ है तो इसको आप डीटिल में जा के देख सकते हो लेकिन यहाँ पर बात हो रही है बहुपुद्धी सिद्धान की क्योंकि इसमें से कोश्चन आपका पूछा जा था चलिए बात कर लेते इसकी बहुपुद्धी सिद्धान जिसको बोल देते गाड इन्होंने बुद्धी के परकार बताये तो बतायते साथ परकार बतायते कि बुद्धी साथ परकार की होते ठीक है और आपके एक्जाम में जो कुष्चन बनता है वो mostly यही से बनता है एक नमबर का चाहा आपका CT or UPT वगर अगर आओ कोई भी हो तो इन्ही टाइप से में तो बुद्धी होगे 9 परकार की, ठीक है, तो 7, 8, 9 परकार की, ऐसे बुद्धी यह, अगर exam में आपको 7 दिखे और 8 न दिखे, तो आप 7 लगाना, अगर exam में आपको 7, 8, 9, 3 दिखे और कोई और भी दिखे तो आप 8 लगाना, 8 को लगाने के लिए बोला हूं, क्योंकि आपक लगा दिया ना और सीवेसी बोर्ड ने आप फिर आपके किसी भी बोर्ड ने इसको गलत ठेरा है तो आप बुक का रेफ्रेंस दे सकते और चैलेंज करके आपको आंसर मिल जाएगा ठीक है तो इसलिए आप आठ लगाना ठीक है तो बात होगी बहुद्धी की जो हवर्ड गा काम में आती है वह आपकी गाड़नर की बुद्ध्यों के परकार यानि टाइपस ओप इंटेलिजेंस चले इनके बारे में देखते हैं पहली होती है आपकी साब्दिक भासाई बुद्धी जिसको इंगलीस में बोलते है वर्बल लिंग्वेस्टिक इंटेलिजेंस इसके मा पत्रकार है रिपोर्टर हुआ मालोग कुछ भी घटना कहीं घटती है या कुछ भी एकदम उनके सामने न्यूज आती है है तो उनको अपने सब्दों के उपर और अपनी भासा के उपर इतने अच्छी कमांड होते कि उस टोपी के उपर आप उनसे दो गंटे चार गंटे क अब दोगा और भासा का ठीक है तो जिन लोगों में इनकी बुद्धी जादा होती है वह यह बनते हैं और एक्जाम में जो कुछन पूछा जाता है वह यह पूछा जाता है कि मालोगर किसी में सब्दिक भुष्ची साब्दिक अधित्ता जादा होगी तो निम लिखित में अधिक हो जाता है तो वह अकाउंटेंड बन जाते हैं स्इंटिस्ट और वगरा यह बन जाते हैं क्योंकि इन लोगों में तरक करने की बहुत अधिक होती है और math calculation की अधिक होती है तो यह लोग बनते है जैसे सी बनगें चार्टेंड बन गए यह बेंकर बन गए बेंक के ठीक है तो इन लोगों में बुद्धी बहुत अधिक होती है जिस तरीके से मैंने चीजे लिखी हुई है इसी तरीके से आध करना बहुत इजी लेंग्वेज में मैंने आपके लिखे ताकि आप एक्जाम में देखते इस कांचर से कर दोगे और सीटेट में तो विशेश कर पूछा जाता है एक से दो नमबर का तो इसलिए इसको अच्छे तरीके से कर लेना नेक्स्ट आपकी इस्तानिक बुद्धी है स्पेशल इंटेलिजेंस यह बुद्धी जंगे अंतरिक्स मानसिक कल्पनाव से संबंदित होती है जिन वेक्तियों में इनका विकास अधिको या तो वे मुर्तिकार बनते है या फिर चित्रकार बनते है फिर आर्गिटेक्चर ठीक है देखिए अगर मानलो एक घर का नक्सा बनवाना है हमें ठीक है हमारा एक घर का हमें नक्सा बनवाना है तो जंग है कम है हमारे पास लेकिन अगर हम नक्से वाले के पास अगर इस्तानिक बुद्धी बहुत जादा होगी तो छोटे से जंगे में भी घर का एक बहु किचन भीता रूम भीता सब चीथी आप इमेजन कर सकते हैं इतनी कम जंगे में इतनी सारी चीज़े इसने बना दी क्यों कि उसके पास इस्तानिक बुद्धी थी और मोश्ली लड़कों ने काम किया होगा जोगों जब बाइक चलाते हैं और जब भीड हो जाती है और भीड में सम्म बाइक को निकालते हैं जिग जैक करके ले जाते हैं ले जाते हैं बहुत से लोग लेकर गए होगा और बहुत से लोग नहीं बेजाते हैं कि बहुत चोट लग जाएगी या फिर accident हो जाएगा लेकिन कुछ लोग जिक जैक करके ले जाते हैं यहां से निगाल के ले जाऊँगा तो मैं बज जाऊँगा यहां से ले जाऊंगा तो मैं बज जाऊँगा ठीक है अगर उनमें بुद्धि नहीं ना होगी ना तो उनका सीधा एक्सेट्ट होगा और चितेक्षर फच शुब नैक्ष देखतें कुन्ची बुद्धी है आपकी सारिरिक गतिक बुद्धि कि सरीर को गती देने वाली बुद्धी जिन लोगों में इनका जाद विकास होता हो कोन बनते हैं आपके अभिनेता बन गई अभिनेतरी बन गई एथिलीट बन गई यानि धावाक डांसर बन गई देखो यह जितने भी चीज बता है इन सेमी में सरीर की सारीरिक गती की बहुत जाद पर्फरमेंस कर पाते हैं चले नेक्स चलते हैं नेक्स आपकी संगीता अत्मक बुद्धी नाम से पता चला है मुजिकल इंटेलिजेंस और यह कुश्चन तो बहुत बार डिपीट भी आपका सीटेट में ठीक है कि इस बुद्धी के इंतरगा संगीत की बुद्धी अधिक होती है जिन वेक्तों में इनका वीक अधिक होता है या तो शिंगर बनते हैवं पर यहाँ नेक्स एक साथ समझना ठीक हे इनमें काफी confused हो जाती है, एक आपकी interpersonal intelligence, एक आपकी interpersonal intelligence, अंतरवेक्तिक बुद्धी और अंतरवेक्तिक बुद्धी, अब देखो क्या होता है, interpersonal intelligence में क्या होता है, इसमें दूसरे वेक्तियों के साथ interact किया जाता है, ठीक है, और जिन वेक्तियों के में इनका अधिक विकास हो वोटिंग के टाइम पे जब वोट का टाइम होता है, कितना हाथ जोड करा आ जाते हैं, और कि हम ये भी करा देंगे, वह भी करा देंगे, आप उनसे बले किसी भी चीज पर नराज हो जाना, लेकिन आप से इंट्रेक्ट करके हो कहीं नकर олод कर लेते हैं आपका ठीक है, ये दोनों बुद्धियों के बारे में, चले, next पर चलते है, साथ बुद्धियों होगी, ये आपकी आठीवी बुद्धिया आगी, जो आपकी जोड़ी गई थी, 1998 में, Naturalistic Intelligence, इस बुद्धि के वेक्ति प्रकर्थी के नजदिक होते है, ठीक है, जिन वेक्तियों में इनका विकास अधिक होता है, वो क्या बनते हैं, वो किसान बन जाते हैं, ठीक है, क्योंकि ये प्रकर्थी के बहुत मजदिक होते हैं, तो ये आपके प्रकर्थिवादी बुद्धि हुई, जैसे नच्छ चलते हैं, जो आपकी नवी और लाष्ट बुद्धि है, अस्तितु वादी बुद्धि, ठीक है, इस बुद्धि के वेक्ति हर चीज के अस्तितु के बारे में सोते हैं, जैसे हम इस दुनिया में क्यों आए मोश्टी लोगों के क्यों बहुत है जिन वेक्तिवीं इनका विकास अधिक होता है या तो सादूसंत बनता है फिलोस्पर बनता है और सबसे बड़ी बात अस्तित वाली बुद्धि के लोगों के साद सबसे बड़ी दिक्कत है यह कुष्चन मार की जो भी चीज होती है उसके बात कुष्चन लगा देते हैं कि बहुत क्यों अगजाम नहीं जरूर आती है ऐसा कभी कोई एक्जाम नहीं वहा जिसमें आपके बुद्धी नपूची ह समझ लेना और इसके बाद आप कुछ नांचर लगाना